Hello, welcome to Dark Knight Tarot. आज मैं जिस टॉपिक पर रीडिंग कर रही हूँ वो है आपका फ्यूचर SPOUSE कौन होगा, कोई EX होगा या तो कोई नेक्स्ट होगा। मतलब क्या होगा, कोई आपका फ्यूचर SPOUSE क्या कोई EX पार्टनर होगा, कोई EX होगा जिसके साथ आपकी मैरिज और कमिटमेंट होगी, या तो कोई नेक्स्ट कोई न्यू इंटर करेगा आपकी लाइफ में। Let's see, देखते हैं क्या आप अपनी लाइफ में किसके साथ एंड अप करेंगे, ठीक है, क्या कौन आपका पर्सन होगा। Let's see आपका फ्यूचर SPOUSE कौन होगा। प्लीज एंजल्स एंड स्पिरिट गाइड मुझे गाइड कीजिए, मेरे व्यूअर का फ्यूचर SPOUSE कौन होगा। Please my ancestor and spirit guide, आपका फ्यूचर SPOUSE कौन होगा, कौन होगा आपका फ्यूचर पर्सन, किसके साथ आपकी मैरिज और कमिटमेंट होगी, ये कौन पर्सन होगा जिसके साथ आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ेंगे। आपका फ्यूचर SPOUSE कौन होगा। मेडिटेट करें, वीडियो को लाइक कर दिया करें, इससे मुझे सपोर्ट मिलती है। मेरी सारी रीडिंग टाइमलेस होती है, जब भी आपके सामने आपसे रेजोनेट कर सकती है। मैं किसी भी स्पेसिफिक जेंडर की रीडिंग नहीं करती। अगर आप लड़के हैं तो उसे अपने तरीके से देखें और अगर आप लड़की हैं तो उसे अपने तरीके से देखें, ठीक है। आपका फ्यूचर SPOUSE कौन होगा। इनर जर्नी, आप अपने फ्यूचर SPOUSE से मिलने से पहले अपनी लाइफ में कोई जर्नी, एक स्पिरिचुअल जर्नी में रहेंगे या तो किसी इनर जर्नी में रहेंगे। मतलब कि अपनी आपकी एक सेल्फ ग्रोथ के बाद आप अपने किसी फ्यूचर SPOUSE से मिलेंगे और उसमें डिवाइन टाइमिंग कनेक्ट होगी, ठीक है। ग्रोथ, आपका एक इनर सेल्फ रहेगा, इनर जर्नी रहेगी, एक ग्रोथ, मतलब कि डिवाइन टाइमिंग पे आप अपनी लाइफ में अपने फ्यूचर SPOUSE, फ्यूचर पार्टनर की, फ्यूचर पार्टनर से मिलेंगे, ठीक है। मतलब कि कोई जर्नी आपने कवर करनी है अपनी लाइफ में, कुछ सीखना है, कुछ लर्निंग करनी है, स्पिरिचुअली अलाइन होना है। बहुत कुछ आपके फ्यूचर SPOUSE से मिलने से पहले आपकी लाइफ में एक जर्नी रहेगी जिसमें आपको कार्मिक भी मिलेंगे, जिसमें एक डिवाइन टाइमिंग है। आप जब अपने फ्यूचर SPOUSE से मिलेंगे, फ्यूचर पार्टनर से मिलेंगे, डिवाइन टाइमिंग पे मिलेंगे, डिवाइनली गाइडेड होगा। आपकी एक जर्नी रहेगी, आप किसी स्पिरिचुअल, मतलब कि आप किसी स्पिरिचुअल पाथ पे चलने के लिए बने, ठीक है। जब तक आप, जब अपने फ्यूचर SPOUSE से मिलेंगे तो एक अलाइनमेंट हो चुकी होगी आपके फ्यूचर SPOUSE से आप मिलने के बाद आप एक, आप दोनों कुछ क्रिएट करेंगे, ठीक है। मतलब कि आपका एक सोल पाथ होगा, सोल मिशन होगा जिसको आप एक साथ मिलकर कंप्लीट करेंगे, ठीक है। हार्मनी और एनर्जी, आपकी एनर्जी उस वक्त बैलेंस होगी, बहुत आप बैलेंस हो चुके होंगे, आप किसी चीज़ को भी चेज नहीं कर रहे होंगे, आपके दिल में किसी भी चीज़ की जैसे एक चेजिंग एनर्जी ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। किसी भी आप अपनी ना किसी EX को चेज कर रहे होंगे, ना आप किसी फ्यूचर पर्सन को, ना आप अपनी लाइफ में किसी भी बिगनिंग को, एक चेजिंग एनर्जी नहीं होगी, बहुत ज़्यादा हार्मनी होगी। आप प्रेजेंट टाइम में अपनी ज़िंदगी को जी रहे होंगे, आप अपने प्रेजेंट को एंजॉय कर रहे होंगे, आपकी लाइफ में जो होगा आप उससे सेटिस्फाई होंगे। मुझे यहाँ पर ये नजर आ रहा है, आपका फ्यूचर SPOUSE जब आपको मिलेगा, आपकी एक लाइफ में एक तवील जर्नी रहेगी। आपको एक जर्नी जब तक अपनी ज़िंदगी में बहुत मेजर चीज़ों से निकलेंगे, ठीक है। इमोशनल रिलीज, कोई ना कोई आपके अंदर, आप एक बहुत इमोशनल पर्सन है, इमोशनल साइड आपकी बहुत हैवी आपके ऊपर जैसे हैवी इम्पैक्ट है आपके ऊपर इमोशनल साइड का। आप इमोशनल एक आप एक इमोशनल पर्सन है और इमोशनल पर्सन होने की वजह से बहुत ज़्यादा एक मतलब एक सेंसिटिव मासूम, बहुत ज़्यादा एक ऐसे पर्सन है जो इमोशनली कनेक्ट हो जाता है, ठीक है, किसी भी चीज़ से। शायद आपने पास्ट में इमोशनल कनेक्शन की वजह से अपने आप को बहुत किसी टॉक्सिक रिलेशनशिप में भी फंसाया हो सकता है, ठीक है, जिसकी वजह से आपके अंदर एक बैलेंस देखा जा रहा है। जब तक अपने आप फ्यूचर SPOUSE, फ्यूचर पर्सन से मिलेंगे, एक बैलेंस न्यू बिगनिंग होगी वो आपकी आपकी लाइफ का एक चैप्टर बदला जाएगा, डिवाइन है आपकी लाइफ का एक चैप्टर चेंज करेंगे, ठीक है। रीयूनियन ऑफ सोल, वो स्पिरिचुअल सोल, एक स्पिरिचुअल एक स्पिरिचुअल आपका रीयूनियन होगा, स्पिरिचुअल पर्सन होगा, आप एक हायर लेवल ऑफ सोलमेट हो सकता है आप दोनों की लाइफ में जब आप एक कनेक्ट करेंगे, ग्रोथ और अबंडेंस, ठीक है, आप लोग फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा ग्रो करेंगे एक साथ आने के बाद, ठीक है। आप अपने फ्यूचर SPOUSE से जब मिलेंगे बहुत ज़्यादा, जैसे हीलिंग एनर्जी, आप एक दूसरे को हील करेंगे, आप एक दूसरे के लिए हीलिंग बनेंगे, हीलिंग करेंगे। मतलब कि ऐसा हो सकता है आपकी पास्ट की जर्नी बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट रही है, रोमांटिक लाइफ की, इमोशनल लाइफ की, आपने बहुत ज़्यादा इमोशनली धोखे खाए, आपने बहुत ज़्यादा इमोशनली लोगों ने आपको हर्ट किया हो सकता है, इमोशनली आपके साथ माइंड गेम्स और गेम्स खेले गए हो सकते हैं, मतलब कि आपको सही फेस लोगों के देखना नहीं आते। एक हीलिंग एनर्जी, आप अपने फ्यूचर SPOUSE को हील करेंगे, फ्यूचर SPOUSE आपको हील करेगा, ठीक है। अबंडेंस आएगी, रीयूनियन होगा सोल का, पास्ट का अब जो बर्डन है आप उसको रिलीज कर देंगे, बर्डन की एनर्जी, ठीक है। चेंज, ठीक है, यहाँ पे एक चेंज, चेंज आपकी लाइफ में चेंज आएगा, ठीक है। पास्ट बर्डन, देखिए अ मूवमेंट इनटू बैलेंस, आप स्ट्रगल लाइफ से निकलेंगे, निकलेंगे, बैलेंस करेंगे, ठीक है। आपकी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा जैसे सेक्रेट स्पेस, आपके अंदर एक सेक्रेट स्पेस होगा, मतलब कि एक स्पार्क होगा आपके अंदर, आपकी लाइफ में एक स्पार्क होगा, ठीक है। बहुत कुछ होगा। साइकिक डेवलपमेंट, बहुत ज़्यादा साइकिक पर्सन बन जाएंगे जब तक अपने फ्यूचर SPOUSE से मीट मीटअप करेंगे, जब तक आपका फ्यूचर SPOUSE आपकी लाइफ में आएगा, एक डिवाइन टाइमिंग के तहत आएगा आपके साथ और उस पर्सन की बहुत अबंडेंस, ग्रोथ, बहुत ग्रोथ, आपकी लाइफ की ग्रोथ मिलेगी आपको, अबंडेंस मिलेगी आपकी लाइफ में, आपकी अर्निंग, आपकी लाइफ चेंजिंग टाइम होगा। आप आप मूवमेंट इनटू बैलेंस, आपकी लाइफ सडन एक बैलेंस में जाएगी, ठीक है। सेक्रेट स्पेस, आप लोग के बीच स्पार्क होगा, आप लोग के बीच एक मतलब कि एक ऐसा रिलेशनशिप दिख रहा है जैसे अब वो आपके लिए बने हैं, आप उनके लिए ही बने, मतलब कि इतना परफेक्ट कनेक्शन आपके फ्यूचर SPOUSE के साथ आपका ऐसा बाउंड होगा जैसे हायर लेवल ऑफ सोल में, ठीक है। लेट्स सी, देखते हैं ये पर्सन कौन होगा। मतलब कि आपने अब तक जो प्रॉब्लम्स देखी अपनी मैरिज, अपनी कमिटमेंट में नहीं देखने वाले। अगर आप स्ट्रेस लेते हुए आ रहे हैं इमोशनल, अपनी इमोशनल साइड की वजह से, आप एक इमोशनल अपनी एनर्जी की वजह से जो आपके अंदर इमोशंस हैं, काइंड हार्टेड एनर्जी आपके अंदर जो एक डाउन टू अर्थ नेचर है, जिसकी वजह से आप हर्ट होते हुए आ रहे हैं, आप फ्यूचर SPOUSE के सब साथ जब कनेक्ट करेंगे आपको बहुत ज़्यादा पीस मिलेगा। कोई मुझे कोई प्रॉब्लम, कोई कोई नेगेटिविटी, कोई गड़बड़, मतलब कि कोई एक भाई आप किसी अपने सोलमेट के साथ एंड अप करेंगे, ठीक है। हायर लेवल ऑफ सोलमेट होगा जिसके साथ आप कनेक्ट करेंगे, ठीक है। आपका फ्यूचर SPOUSE आपका हायर लेवल ऑफ सोलमेट होने वाला है, ठीक है। जो आपको हील करेगा, आप उसको हील करेंगे, आप दोनों एक दूसरे की ग्रोथ का बाइस बनेंगे, मतलब कि आप एक दूसरे की लाइफ में ग्रोथ लेकर आएंगे, फ्यूचर SPOUSE योर पार्टनर, ठीक है।
New beginning, new start, stability भाई, मतलब कि एक अबंडेंट लाइफ लग रही है। मैरिज और कमिटमेंट जब आपकी होगी बहुत अबंडेंस से स्टार्ट होगी, बहुत पीसफुल सिचुएशन से स्टार्ट होगी। मैनिफेस्टर आप लोग एक दूसरे के साथ मिलकर एक अबंडेंट लाइफ मैनिफेस्ट करेंगे, ठीक है, बहुत ज्यादा पीस मैनिफेस्ट करेंगे, एक लग्जरी लाइफ मैनिफेस्ट करेंगे। वेट बहुत रहेगा, डिवाइन टाइमिंग पे होगा। शायद आप जब होप ना कर रहे हो, जब आपकी जैसे होप खत्म हो जाए तभी आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट हो। जब आप जैसे होप लूज कर जाए तब आपकी लाइफ में ये ये सब कुछ हो। जब आप लेफ्ट इन द कोल्ड, आप मतलब कि आप हार जाए हिम्मत, जब आपको लगे कि नहीं अब कुछ नहीं हो सकता, तभी सडनली आपकी एक एक अलोन टाइम, आपका जो आपने एक अकेला टाइम गुजारा है, आप आप हमेशा किसी एक अच्छे इमोशनल पर्सन की तलाश में रहे जो आपको कंप्लीट कर दे। ये आपकी कोई जर्नी, मैंने कहा ना इनर जर्नी रहेगी। आप कुछ बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट फेसेस देखेंगे अपनी लव लाइफ में, बहुत ज़्यादा ब्रेकअप्स देखेंगे, आपके बहुत ज़्यादा रिलेशनशिप रह सकते हैं, अटैचमेंट्स रही हो सकती हैं पास्ट में, जिसकी वजह से आपने बहुत ज़्यादा हर्ट देखा हो सकता है, ठीक है। क्लैरिटी, एक न्यू बिगनिंग होगी बहुत ज़्यादा। जब आप आ, मतलब कि एक प्रैक्टिकल माइंडसेट में आ जाएंगे ना, तब आपकी न्यू बिगनिंग हो रही है, ठीक है। लेकिन ये आपका सोलमेट है ये पर्सन, ठीक है, जिसके साथ भी आप एंड अप कर रहे हैं, जिसके साथ भी आपकी मैरिज हो रही है, कोई एंडिंग होगी आपकी लाइफ में, कुछ खत्म होगा आपकी ज़िंदगी में, एक एंडिंग उसके बाद न्यू बिगनिंग, कुछ कंप्लीशन उसके बाद न्यू बिगनिंग। टेन टेन की energy, the world and ten of sword, मतलब कि कुछ मेजर रिलेशनशिप जो आपको तकलीफ दे रहा होगा उस टाइम पे, जो आपको बहुत ज़्यादा पेन दे रहा होगा, जिसे आपने कुछ अपनी लाइफ में अपनी रोमांटिक लाइफ को हासिल करने के लिए, बैलेंस करने के लिए, एक अच्छा पार्टनर हासिल करने के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रगल की हो, बहुत ज़्यादा तकलीफ देखी हो, बहुत ज़्यादा पेन देखा हो, बहुत ज़्यादा जैसे एक एक ऐसा टाइम देखा हो। आप जब इस टाइम में जब अपना एक फ्यूचर स्पाउस आपकी लाइफ में आएगा, बहुत ज़्यादा स्टेबल होंगे, बैलेंस होंगे, ग्राउंडेड होंगे, रूट से कनेक्टेड होंगे, ठीक है। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि आप एक अपने ऐसे पर्सन से मैरिज और कमिटमेंट की तरफ जाएंगे जिस पर्सन से मतलब कि कोई अननोन नहीं होगा आपके लिए, वो शायद फैमिली मेम्बर्स में से कोई हो सकता है, आपके कजन्स वगैरह कोई हो सकता है, या तो कोई ऐसा हो सकता है कि जिसको आप कहीं ना कहीं पास से जानते हुए आते थे, आप लोग की दोस्ती रही थी, आप लोग कभी भी रिश्ते में नहीं आए थे, उस पर्सन के साथ आप मैरिज करने जा रहे हैं, ठीक है। मैरिज आपका एंड अप उस पर्सन के साथ हो रहा है, लेकिन आपका हाई लेवल ऑफ सोलमेट, आप हैप्पी होंगे, खुश होंगे। ये एक रैंडम मैरिज नहीं दिख रही आपकी, फुल एक न्यू बिगनिंग जो होगी, बहुत ज़्यादा एक न्यू बिगनिंग, एक न्यू स्टार्ट जो होगी आपकी, बहुत ज़्यादा रैंडम नहीं होगी, ठीक है। पैलेस ऑफ सोल, आप क्लैरिटी के साथ उस पर्सन के साथ मैरिज और कमिटमेंट करने जा रहे हैं। किसी किस मतलब कि आपके माइंड में कुछ ये नहीं है कि एक न्यू पर्सन है, ठीक है, आप बैलेंस, लेकिन आपकी एक बैलेंस, एक मैरिज और कमिटमेंट से पहले आपकी लाइफ में, आपकी सोच में, आपके आपकी एक एनर्जी में बैलेंस आना ज़रूरी है, ठीक है। एक चेजिंग एनर्जी एंड होनी ज़रूरी है, ठीक है। ये आपकी जर्नी रहेगी कि आप अपनी अपने आप को बैलेंस करें, आप आपको पता होना चाहिए आपको कहाँ कितना इन्वेस्ट करना है। लेकिन उससे पहले आप बहुत ज़्यादा माइंड गेम्स देखेंगे, अपने रिलेशनशिप, बहुत से रिलेशनशिप बनते ख़राब होते देखेंगे। बहुत बार आप सोचेंगे हर कोई आपकी लाइफ में ऐसा ही करके जाता है, क्योंकि आप अपना पैटर्न बदल नहीं रहे, ठीक है, क्योंकि आप आप अपने आप को चेंज नहीं कर रहे हैं, इसलिए ऐसा होगा। लेकिन कोई एक न्यू बिगनिंग, एक न्यू क्लैरिटी आपकी लाइफ में ज़रूर आएगी जो आपको एक स्टेबल कमिटेड पर्सन की तरफ लेकर जाएगी, ठीक है। एक ऐसे पर्सन की तरफ जो आपके लिए डेस्टाइन है, जिसमें आपकी सक्सेस होगी।
हम्म भाई आप लोगों की ये आ, मतलब कि एक ट्रांसफॉर्मेशन के बाद आपके आपके पास मैरिज और कमिटमेंट आपके फ्यूचर SPOUSE से आपको मिलेगी, ठीक है। आप अपनी लाइफ में कुछ एक लेसन्स लर्न करेंगे, स्पिरिचुअल लेसन्स होंगे जहाँ सक्सेस होगी, ठीक है। बहुत ज़्यादा ऐसा हो सकता है आपका, आप तो आप एक आप एक मोटिवेशनल स्पीकर हो, आपके बात करने में कुछ एक तरीका हो, लेकिन आपके अंदर ट्रांसफॉर्मेशन ज़रूरी है। आप किसी किसी भी तरीके से अपनी लाइफ को एक चेंज ज़रूर देंगे अपने फ्यूचर SPOUSE से मिलने से पहले, कुछ अपने अंदर आप मतलब कि चेंजेस लेकर आएंगे, ठीक है। आपको पता होगा कि आपको कहाँ इन्वेस्ट करना है अपने आप को, कहाँ आपको अपने इमोशंस देने, कहाँ मतलब कि आप फेथफुल रहेंगे कि डिवाइन ने आपके लिए लव एक न्यू बिगनिंग में ज़रूर, लव में एक न्यू बिगनिंग ज़रूर रखी है, ठीक है। एक्शन जब आपकी लाइफ में आएगा जब आप एक कम्प्लीटली खुद को चेंज कर चुके होंगे, ठीक है। एक्शन आपको अपनी ज़िंदगी में जब देखने को मिल रहा है, अपने अपनी लाइफ में बैलेंस, एक फेथ, आपका फेथ बरकरार होगा, खुद को हील कर रहे होंगे न्यू बिगनिंग के लिए, बहुत ज़्यादा एक आपके अंदर वो होगा, लेकिन आप आगे बढ़ रहे होंगे जब आपकी लाइफ में मैरिज, कमिटमेंट, फ्यूचर SPOUSE से जब आप कनेक्ट करेंगे, अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ रहे होंगे, कहीं रुके हुए नहीं होंगे, किसी को ऑब्सेसिवली चाह नहीं रहे होंगे, किसी के लिए आप चेज नहीं कर रहे होंगे, किसी के लिए आप रो नहीं रहे होंगे, किसी के लिए रिग्रेट नहीं कर रहे होंगे। ये वाली एनर्जी नहीं है, बहुत बैलेंस एनर्जी में आप होने वाले हैं। जब आपका फ्यूचर SPOUSE आपसे मिलेगा तो मतलब कि आप एक अपनी लाइफ में कर्मा देख चुके होंगे, डार्क साइड फेस कर चुके होंगे, ठीक है। और ये कोई, मैं आपको बता दूं, कोई पास्ट भी हो सकता है, कोई ऐसा पर्सन भी हो सकता है जिसको आप जानते हैं किसी फैमिली में, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है आपका सोल फैमिली मेंबर है, ठीक है, एक सोल काउंटर पार्ट, एक सोल मेट टाइप एनर्जी है, जिससे आप, जैसे आप उससे मैरिज करते हुए एक, जैसे आप उसको एक मतलब कि एक ऐसी मैरिज नहीं समझ रहे कि जो रैंडम आपकी लाइफ में आ गई, ठीक है, ऐसा रिश्ता नहीं समझ रहे जिसको आपने एक्सपेक्ट नहीं किया था, ठीक है। मतलब कि मुझे ऐसा लग रहा है आप खुश हैं, जो भी मैरिज और कमिटमेंट आपकी हो रही है फ्यूचर फ्यूचर में आप जो मैरिज की तरफ, अपनी क्लैरिटी की तरफ जा रहे हैं, आपने अपनी लव लाइफ में जो है ना एक बड़े हिस्से में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल देख ली, बहुत हिस्से में पेन देख लिया, वो आपकी सोल को डेवलप करने के लिए था, आपके इनर इन, जो आपका इनर सेल्फ था ना उसको एक बिल्ड करने के लिए था, डेवलप करने के लिए था, कुछ न्यू क्रिएट करने के लिए था, क्योंकि आपको उस उस क्रिएशन के लिए बनाया गया था, ठीक है। आपको आपको कुछ कर्मा बैलेंस करना था इस फ्यूचर SPOUSE की तरफ जाने से पहले, आपको अपनी ज़िंदगी को कुछ न्यू तरीके से मैनिफेस्ट करना था, न्यू तरीके से क्रिएट करना था, बिल्कुल अपना सोचने समझने का तरीका बदलना था, ठीक है। लेट्स सी, देखते हैं एक तरफ से और देखने की कोशिश करते हैं आपका फ्यूचर SPOUSE कौन होगा। लेकिन आपका फ्यूचर SPOUSE आपको हीलिंग देगा, आपकी लाइफ में ग्रोथ देगा, आपको बैलेंस देगा। सबसे पहले तो आप आप दोनों जब मिलेंगे अपनी लाइफ में बहुत फाइनेंशियली ग्रो करेंगे, अबंडेंस होगी आपकी लाइफ में, और आपका कोई मोटिवेशनल स्पीकर को लेकर कोई काम हो सकता है, या तो आपकी आपके वर्ड्स बहुत ज़्यादा, जब आप अपनी लाइफ में एक जर्नी को तय कर लेंगे तो आपके वर्ड्स बहुत ज़्यादा लोगों के लिए इफेक्टेबल हो जाएंगे। मतलब कि एक ट्रांसफॉर्मेशन के बाद आपकी लाइफ में ग्रोथ ऐसी होगी कि आप लोगों को अपने वर्ड्स से हील कर सकेंगे शायद, ठीक है। कुछ ऐसी आप ऐसा काम करेंगे।
आपका फ्यूचर स्पाउस कौन होने वाला है? प्लीज एंजल्स एंड स्पिरिट गाइड, मेरे व्यूअर का फ्यूचर स्पाउस कौन होने वाला है, ये कौन पर्सन होगा? हम्म, भाई ऐसा हो सकता है डिस्टेंस पे हो, ठीक है, आप लोग के बीच डिस्टेंस हो, ठीक है, आप लोग के बीच कोई डिस्टेंस हो, कोई बहुत ज़्यादा आप लोग के बीच एक डिस्टेंस मुझे नज़र आ रहा है, ठीक है, डिस्टेंस पे हो सकता है ये फ्यूचर स्पाउस अभी आपका आपकी लाइफ में आपसे दूर हो सकता है। मेरे व्यूअर का फ्यूचर स्पाउस कौन होगा? Please angels and spirit guide. Wheel, मतलब कि डेस्टाइन है ये फ्यूचर पार्टनर आपका, ठीक है, डेस्टिनी में लिखा हुआ है, ठीक है, डेस्टिनी में लिखा हुआ है, डेस्टाइन है और एक डिस्टेंस है आप दोनों के बीच। और आप लोग के ऐसा हो सकता है जब आप लोग एक साथ मिलें तो जैसे बहुत ज़्यादा, मतलब कि सफ़र भी हो, बहुत ज़्यादा आप लोग के बीच एक सफ़र भी करें आप लोग एक दूसरे से मिलकर। ओवर थिंकर होगा ये पर्सन, बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करने वाला इंसान है, बहुत ज़्यादा अपनी डेस्टिनी पे वर्क करने वाला इंसान है, हर चीज़ अपनी डेस्टिनी के हाथ में दे देता है, मतलब कि हर चीज़ सोचता है कि डिवाइन के हाथ में है, हर चीज़ इसको लगता है कि हर चीज़ डिवाइन, डिवाइन, डिवाइनली गाइडेड है, मतलब कि इसकी लाइफ में हर चीज़ डिवाइन के हाथ में है, ठीक है। ये ऐसा पर्सन होने वाला है, ओवर थिंकिंग करने वाला है, आपसे थोड़ा सा डिस्टेंस पे होने वाला है, लेकिन डेस्टिनी पे बहुत ज़्यादा बिलीफ, लक पे, नसीब पे बहुत ज़्यादा यकीन करने वाला इंसान है। जैसे जो आपकी नसीब, जो आपकी तकदीर में होता है वो आपको मिल के रहता है, इस तरीके की सोच रखने वाला पर्सन है फ्यूचर स्पाउस। भाई ये मैनिफेस्टर है, ठीक है, इसने आपको मैनिफेस्ट किया होगा। जब आप लोग मिल रहे हैं तो एक मैनिफेस्टेशन की एनर्जी है, बहुत ट्रिक्स्टर, मैनिफेस्टर, इसके पास सारे टूल्स हैं। जब ये जो चाहता है अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट कर लेता है, बैलेंस कर लेता है, क्रिएट कर लेता है, ये वो वाला एक पर्सन है, एक मैनिफेस्टर होगा, ठीक है। मेरे व्यूअर का फ्यूचर स्पाउस कौन होगा? Please send us speed guide. इस पर्सन के अंदर क्या क्या ट्रेट्स हो सकती हैं? भाई हार्ड वर्क कर होगा, बहुत ज़्यादा वर्क करेगा, अपने पेंटिकल्स पे वर्क करने वाला पर्सन, बहुत ज़्यादा इसने कोई कर्मा अपनी लाइफ में फेस किया हो सकता है, कोई डार्क साइड, शेडो साइड, इसने भी अपनी ज़िंदगी में आपकी तरफ आने से पहले कुछ ना कुछ फेस किया हो सकता है। ये फ्यूचर स्पाउस कौन होने वाला है? भाई आपकी कोई सोल फैमिली मेंबर्स में से थे, ठीक है, मतलब कि मुझे ऐसा लग रहा है कि आप देखकर शॉक नहीं होंगे कि आप इसको जानते ही नहीं थे, बहुत ज़्यादा हैरान और परेशान भी नहीं होने वाले, लेकिन डिस्टेंस नज़र आ रहा है। भाई कुछ एंड होगा इसकी लाइफ में, ठीक है, कुछ ख़त्म होगा, मैंने कहा ना कुछ कर्मा फेस करेगा, कुछ एंड ज़रूर होगा, कुछ पेनफुल एंडिंग में, एक पेनफुल एनर्जी में होगा। जब ये आपकी तरफ आएगा, जब आप लोग एक साथ मिलेंगे, ये भी अपनी लाइफ में कुछ एंड कर कर ख़त्म कर कर आएगा। हीलिंग, देखें आप लोग एक दूसरे की तरफ आकर एक दूसरे को हील करेंगे। हीलिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, आप दोनों एक दूसरे को हील करने के लिए आएंगे, ठीक है। आपका फ्यूचर स्पाउस भी आपको हील करेगा, आप भी उसको हील करेंगे। ये भी एक स्टार की तरह होगा, ये भी अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा शाइन करने वाला पर्सन, अपनी डेस्टिनी। भाई एक लवर, ये बहुत ज़्यादा एक हायर लेवल ऑफ सोलमेट होगा, जैसे रब ने मिला दी जोड़ी, इस टाइम इस टाइप वाला ही कनेक्शन बनने वाला है कि आप दोनों एक दूसरे के लिए डेस्टाइन हैं। जैसे ये आपको देखकर ऐसे ही समझेगा अपना एक राइट पर्सन, राइट पार्टनर, एक लवर, एक अपना सोलमेट काइंड रिलेशनशिप, ठीक है। फ्यूचर स्पाउस एक्शन ओरिएंटेड हो, होगा, एक्शन लेगा, ऐसा नहीं है कि जस्टिस दिखाएगा आपको, अगर पसंद करेगा तो आपको वो चीज़ साबित भी करेगा, आपको उस तरीके के, आपको मतलब कि बड़ा प्रैक्टिकल भी हो सकता है, इमोशनल कम ज़्यादा आपको प्रैक्टिकल ज़्यादा लगेगा कि इमोशनल साइड इसकी बहुत कम दिख रही है और प्रैक्टिकल साइड ज़्यादा दिख रही है, ठीक है, ऐसा हो सकता है।
मतलब कि ऐसी एनर्जी बहुत मतलब कि एक स्टेबिलिटी या स्टेबल दिखेगा आपको, लेकिन अपनी ग्रोथ अपनी स्टेबिलिटी पे ज़्यादा काम करेगा, ठीक है। प्रैक्टिकल साइड ज़्यादा दिखाएगा, इसके इमोशंस दिखाने का तरीका डिफरेंट होगा और वैसे आपको मतलब प्रैक्टिकल उसमें दिखेगा, ठीक है। इस रीडिंग को एक बार रखूँगी, रीडिंग अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। एनर्जी एक्सचेंज के लिए लाइक का बटन दबाना मत भूलें और INSTAGRAM को फॉलो करें। लिंक मिलेगा आपको चैनल के अबाउट में तो कम्युनिटी सेक्शन में। Thank you.